एग्जिट पोल के नतीजे बहुत ज़्यादा बेहतर आप लोग के लिए कैसे देखते हैं इसको?
एग्जिट पोल ये बकवास है, निराधार, इसका कोई आधार नहीं है, ये एग्जैक्ट पोल नहीं है। जब एग्जैक्ट पोल आएँगे चार जून को, उसमें इंडिया गठबंधन की सरकार दो सौ पंचानवे सीट से ज़्यादा जीत करके सरकार बनाएगी।
सर्वे है, जनता का सर्वे है, एजेंसियों ने सर्वे किया है, हमने उसको झुठला सकते हैं, न उसको ये कह सकते हैं कि वो सही है।
नमस्कार, मैं प्रशांत और आप देख रहे हैं The HD News. देखिए, देश में लोकसभा के चुनाव संपन्न हो गए हैं, सात चरणों में मतदान हुए और जैसे ही मतदान खत्म हुआ एग्जिट पोल के नतीजे कई मीडिया हाउसेस के द्वारा जारी कर दिए गए। एग्जिट पोल के नतीजों की अगर माने तो बीजेपी एक बार फिर से बहुमत के साथ सत्ता में आती हुई नजर आ रही है। देश के प्रधानमंत्री मोदी एक बार फिर से शपथ ग्रहण कर सकते हैं। तो इन्हीं सभी मुद्दों पर अलग-अलग पार्टियों के नेताओं ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया दी है। किसी ने एग्जिट पोल को स्वीकारा है तो किसी ने एग्जिट पोल को सिरे से खारिज कर दिया। सबसे पहले मृत्युंजय तिवारी को सुनिए। मृत्युंजय तिवारी सिरे से एग्जिट पोल को खारिज कर रहे हैं। एग्जिट पोल के नतीजे बहुत ज्यादा बेहतर आप लोग के लिए कैसे देखते हैं इसको?
एग्जिट पोल ये बकवास है, निराधार, इसका कोई आधार नहीं है, ये एग्जैक्ट पोल नहीं है। जब एग्जैक्ट पोल आएँगे चार जून को, उसमें इंडिया गठबंधन की सरकार दो सौ पंचानवे सीट से ज़्यादा जीत करके सरकार बनाएगी और इंडिया गठबंधन जीतेगा, ये तय है। बीजेपी की सरकार सत्ता से जा रही है। आदरणीय मोदी जी की विदाई की तारीख है चार जून। चाहे ये लोग जितना दिखा लें एग्जिट पोल, दो दिनों तक खुशफहमी में रहें लोग, लेकिन सरकार इंडिया गठबंधन की बननी तय है। जनता ने महँगाई, गरीबी, भुखमरी, बेरोजगारी से आज़ादी के लिए वोट किया है, न कि भैंस और मंगलसूत्र और मुजरा पर किया है।
कितनी सीटों की उम्मीद है बिहार में राजद को
25 से ज़्यादा सीटें राष्ट्रीय जनता दल इंडिया गठबंधन बिहार में जीत रही है।
और इंडी गठबंधन पूरे नेशनल लेवल पे?
भाई हम तो कह रहे हैं कि दो सौ पंचानवे से ज़्यादा 295 प्लस सीटें इंडिया गठबंधन जीतेगी।
एग्जिट पोल के जो नतीजे आए हैं उसको कैसे देख रहे हैं आप, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों की सीटें कम रही है बिहार में।
बिहार में एग्जिट पोल आया है, हम तो एग्जिट पोल के नतीजे को भी देखा है। अब तो जनता का जो पोल हुआ है, बस एक दिन बाकी है, अगले दिन रिजल्ट आने वाली है। बेचैनी उधर बढ़ी है, हम बेचैन नहीं हैं। हम एग्जिट पोल को भी स्वीकार करते हैं और जो चार को जो रिजल्ट आएगा उसको भी स्वीकार करेंगे। सर्वे है, जनता का सर्वे है, एजेंसियों ने सर्वे किया है, हमने उसको झुठला सकते हैं, न उसको ये कह सकते हैं कि वो सही है।
वो तो सर्वे जनता का किया है, जो किया है वो सामने दिख रहा है। बेचैनी उधर बढ़ी है, कम दिखा रहा है, ज़्यादा दिखाना चाहिए था। हम ये नहीं कह रहे हैं, हम तो कह रहे हैं चालीस की चालीस सीट हम जीतने वाले हैं। जनता ने हम पर भरोसा किया है, नरेंद्र मोदी पर भरोसा किया है। नरेंद्र मोदी जनता के सपने को साकार करने में लगे हैं, आगे भी लगे रहेंगे। कहा है दुनिया की तीसरी आर्थिक शक्ति भारत को बनाएँगे, बनाने वाले हैं। जिनको परेशानी है वो जाने, हम तो परेशान नहीं हैं। हम तो चार का इंतजार कर रहे हैं, चार को चार सौ पार करेंगे, चार को चालीस की चालीस सीट नरेंद्र मोदी की झोली में जाने वाली है।
आप 400 का बात कर रहे हैं, उधर तेजस्वी जी और राहुल जी का बयान आता है कि दो सौ पंचानवे हम लेके आ रहे हैं, इधर मृत्युंजय तिवारी कहते हैं कि बिहार में 25 लेके आ रहे हैं।
अब राहुल जी, खड़गे साहब, कल जयराम रमेश साहब प्रधानमंत्री का चेहरा तय कर रहे थे, बोले कि तय कर लेंगे एक दो दिन में। कितनी सीटें आने वाली है, कितनी सीटें आ रही है इंडी को, कौन बनेगा प्रधानमंत्री? मुगालते में न रहे। देश की जनता ने अपना प्रधानमंत्री पहले चुन लिया है, अपना सेवक चुन लिया है। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश में फिर से प्रचंड बहुमत की, 400 पार बहुमत की सरकार बनने वाली है।
तो सुना आपने किस प्रकार से मृत्युंजय तिवारी ने सिरे से एग्जिट पोल को खारिज करते हुए बताया कि हम लोग बिहार में 25 से अधिक सीटें जीतने जा रहे हैं और केंद्र में दो सौ पंचानवे से अधिक सीटें जीतने जा रहे हैं। मृत्युंजय तिवारी ने साफ तौर पे कहा कि जो एग्जिट पोल के नतीजे दिखाए गए हैं वो सिरे से मैं खारिज करता हूं, ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं है। तो वहीं पर बीजेपी के प्रवक्ता राकेश कुमार सिंह ने एग्जिट पोल के नतीजों को स्वीकारा है, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि हमें उम्मीद है कि जो एग्जिट पोल के नतीजे हैं उससे बेहतर परिणाम आएंगे। राकेश कुमार सिंह ने दावा किया है कि 400 से अधिक सीटें हम लोग बिहार में जीतने जा रहे हैं। ऐसे तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिएगा the HD news के साथ। धन्यवाद।